जैसे एक basic life में इंसान की requirement होती है रोटी, कपड़ा और मकान, ठीक उसी तरीके से एक corporate life में जो आपकी requirement होती है P.P.R. हाँ जी, येज बचो, C.A. मुतरोरा दिस्टाइट फ्रॉम यूनिक अकेडमी फॉर कॉमर्स एंड ये वीडियो स्पेसिफिकली उन स्टुएंट्स के लिए होने वाला है जिनोंने रिसेंटली अपने 12 के एक्जैम्स दिये हैं और अभी अपने करियर में जो C.M.A है, that is the Cost and Management Accountant उस को करने का सोच रहे हैं, so सबसे पहले तो बता दू कि C.M.A. कोर्स के बारे में मुझे जितना लगता है कि बहुत ज्यादा awareness लोगों को नहीं है, and मैं तो हमेशा यही line यूज करता हूँ, कि जैसे पुलिस के बारे में सबको पता होता है, लेकिन RAW के बारे में इतना पता नहीं होता, चीक उसी तरीके से बाकी professional courses के बारे में awareness है, लेकिन C.M.A. के बारे में इतना ज्यादा awareness नहीं है, so इस वीडियो में मैं जो आपके सारे doubts है, that is, sir C.M.A. इस course में scope है क्या, sir हमें ये course कैसे करना चीए, क्या हम इस course के साथ with college कर सकते हैं, या without college कर सकते हैं, ये सारे जो common FAQs होते हैं, उन सारे FAQs को मैं इस वीडियो में address करूँगा, so make sure इस वीडियो में आप आखरी तक बन रही है, सबसे पहले तो अगर बात करें, जो cost and management accountant होता है, क्या से इसकी इंडिया में demand बढ़ने वाली है, for sure इसकी इंडिया में demand बहुत ज्यादा बढ़ as on date है, लेकिन as on date आप देख सकते हो, कि iPhones की बात कर लो या Cards की बात कर लो, बहुत ज्यादा companies ने अपने manufacturing plants को इंडिया में shift कर दिया, and simply the reason being, एक तो geographical environment इंडिया का बहुत बढ़िया है, secondly, जो काम करने के लिए workforce required होता है, वो भी इंडिया के पास enough है, and population में तो हम लोग न बहुत ज्यादा बढ़ने वाल है, and जहां पर production आएगा, जहां पर companies आएगी, वहां पर by default cost and management accountant का role बढ़ने ही वाल है, sir, cost and management accountant का primary काम क्या होता है, बढ़ा हम सबने basic 12 में पढ़ रखा है, कि profit calculation कैसे होता है, revenue minus cost करके, अब या तो आप revenue बढ़ो, या तो आप cost को कम करो, अ cost को optimize करना, cost को reduce करना, ये सब में मदद कौन करता है, इन सारी चीजों में मदद करता है, एक cost and management accountant, sir, क्या cost and management accountant की जो requirement है, ये optional है की compulsory है, बढ़ा compulsory है, सीधी बात है, पहले के जमाने में, जब GST नहीं हुआ करता न, तब indirect tax में audit करने का right, सिर्फ only मातर CS के पास था, लेकि इन उसी बराबर का दरजा CMS को भी दिया गया है, secondly, आप देख सकते हो, Companies Act में, cost audit rules में ये specifically mention किया गया है, कि अगर आपकी company production कर रही है, and if in any year, आपका production 25 CR से ज़्यादा होता है, तो आपको in-house cost and management accountant रखना ज़रूरी है, बढ़ा आप as a CA में job भी कर सकते हो, आप as a CA में practice भ आपको curriculum पढ़ाय जाता है, इस curriculum के कारण, आप life में अपना कुछ भी करना चाहो, तो आप very well उन सारी की सारी चीजों को कर सकते हो, Sir, क्या हम इस course को along with regular college कर सकते हैं, the answer is yes, because इस course को करने के लिए आपको अलग से किसी college में नहीं जाना होता, जो institute है, that is ICMAI, that is an organization set up by the government of India, व आप अपने ICMAI से exam preparations कर सकते हो, and उदर unique academy आपकी help करेगा, यह जो exam है, यह basically 3 stages में होते हैं, firstly is the CMA foundation, जिसमें 4 paper होते हैं, then is the CMA intermediate, जिसमें 2 groups होते हैं, और 4 papers each, same intermediate का model ही बेटा final level पर applied है, so, इस accordingly हमारा CMA का course designed है, सीधी बात है, हम लोगों को course करना चाहिए, क्या है, yes, तो म स्टफ है, yes, because you cannot expect बाकी किसी भी तोस की तरह, कि सर इसमें 40, 50, 60% passing है क्या नहीं रहे, passing percentage foundation level पर अच्छा है, intermediate final में जाते जाते, यही passing percentage 5% और 10% हो जाएगा, लेकिन, हम लोगों ने economics में पढ़ रखाए, बेटा, demand and supply, जिस चीज़ का supply कम होता है, उसी चीज़ का demand ज्याद होता है, तो सीधी बात है, कि आप लोग अगर यह course complete कर लेते हो, तो demand में तो रहने वाले हो, sir, as a fresher में कितना package expert कर सकता हूँ, बेटा, easily between 6 to 8 lakhs as on data package command कर सकते हो, and अगर आप rank score करते हो, so last attempt में ही via institute, 23 lakh रुपिस का package offer भी किया गया था, so you can go up to that range, opportunities आपके लिए बहुत ज् requirements है, so I can surely say, कि ये course आपको for sure करना चाहिए, जैसे एक basic life में इनसान की requirement होती है, रोती, कपड़ा और मकान, ठीक उसी तरीके से एक corporate life में जो आपकी requirement होती है, PPR, PPR stand for, पैसा चाहिए, yes, promotion चाहिए, yes, reputation चाहिए, yes, and for sure I can say, बहुत ज्यादा life को मैंने इस course को change करते वे देख है, so for sure आपको इस course को join करना चाहिए, इस course के बारे में बाकी जो सारी details है वो आपको इसी चैनल पर मिलते चलेंगी, so make sure आप इसी वीडियो पर stay connected रहिए, CMA foundation के तियारी कैसे करनी है, CMA foundation सरी, हमारी unique academy कैसे मदद करेगा, ये सारी चीज़े आपको provide कर जी जाएंगी, so make sure आ अगर आपके इसके अलबा कोई भी और doubts होते हैं, कोई भी और queries होते हैं, so आप इसी वीडियो के comment section में बोल सकते हो, and उससे related आम लोग एक specific video बनाएंगे, thank you very much, see you Mohitra Aura this side, from unique academy for commerce, bye bye